चीन के जियांगसी प्रांत में एक हैरान कर देने वाली खबर सामने आई है। यहाँ पर डायनासोर के एक अंडे का जीवाश्म मिला है और वैज्ञानिकों को इसके अंदर संरक्षित डायनासोर का एक भ्रूण भी मिला है। इस भ्रूण को बेबी यिंगलियांग नाम दिया गया है और इस बात की चर्चा काफ़ी चल रही है। बता दें कि सबसे पूर्ण डायनासोरों के भ्रूण में से एक है और ये 10.6 इंच लंबा रहा होगा। डायनासोर का ये अंडा लगभग छाछठ से बहत्तर मिलियन यानी कि सात करोड़ वर्ष पुराना है। इसके बारे में बकिंघम विश्वविद्यालय के नेतृत्व में पैलियोन्टोलॉजिस्ट ने कहा कि ये बेबी यिंगलियांग दांत रहित चोच वाले थेरोपोड डायनासोर या ओविराप्टोरोसॉर की प्रजातियों से संबंधित थे। ये पंखों वाले डायनासोर थे जो एशिया और उत्तरी अमेरिका की चट्टानों में पाए जाते हैं। इसकी चोच और शरीर का आकार अलग-अलग होता था, जिससे वो आहार की एक विस्तृत श्रृंखला को अपना सकते थे। अब तक मिली रिपोर्ट के मुताबिक बेबी यिंगलियांग अंडे सेने के करीब था। तस्वीरों में जो बात सामने आ रही है कि उसका शरीर नीचे था, उसकी पीठ अंडे के आकार की तरह मुड़ी हुई थी, उसके पैर सिर भी दिखाई दे रहे थे। रिसर्चर्स के मुताबिक आधुनिक पक्षियों में इस तरह की मुद्रा टंकिंग के दौरान नहीं देखी जाती है। टंकिंग केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से कंट्रोल होने वाली एक प्रक्रिया है जो एक सफल हैंचिंग के लिए जरूरी होती है। यूनिवर्सिटी ऑफ बकिंघम के जीवाश्म विज्ञानी और उनकी टीम का कहना है कि डायनासोर के भ्रूण कुछ सबसे दुर्लभ जीवाश्मों में से एक है और बेबी यिंगलियांग की खोज को लेकर सभी बेहद उत्साहित हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.